twins होते बहुत क्यूट है और बहुत ही यूनिक। क्या diet में ऐसी कोई चीज़ है, कोई स्पेशल diet जिससे twins कंसीव होने के चांसेस बढ़ जाएं, या कोई ऐसी सेक्सुअल पोजीशन जिसमें twins कंसीव होने के चांसेस ज़्यादा हों, या कोई ऐसी मेडिसिन है जिससे twins आपके कंसीव हों? Hello everyone, I am doctor Nikita Banerjee. मैं एक स्त्री रोग विशेषज्ञ हूँ, एक फर्टिलिटी एक्सपर्ट, और इस वीडियो में ये सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। प्लस मेरा जो पिछले चौदह साल का एक्सपीरियंस है in treating pregnancy and twins, वो सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। क्या साइंटिफिक बेसिस है इन सब चीज़ों का, स्पेशली इसलिए क्योंकि मैं एक फर्टिलिटी एक्सपर्ट हूँ, मेरे पास twin pregnancies थोड़ा ज़्यादा आती हैं। जब हम लोग twins की बात करते हैं तो या तो वो आइडेंटिकल हो सकते हैं या नॉन आइडेंटिकल। आइडेंटिकल मतलब जो देखने में एकदम एक जैसे होते हैं, उनका जेंडर भी सेम होता है, या तो दोनों लड़के होते हैं या दोनों लड़कियां होते हैं। और ये जो identical twins हैं ये कैसे कंसीव होते हैं? जब एक एग, फीमेल का जो एक एग है वो हस्बैंड के एक शुक्राणु से फर्टिलाइज होता है, फर्टिलाइज हो जाता है, वो सेल्स मल्टीप्लाई होते हैं आगे बेबी बनाने के लिए, बट इस मल्टीप्लिकेशन के दौरान वो स्प्लिट हो जाते हैं। तो शुरुआती तीन से सात दिन के बीच में ये स्प्लिट होता है, और जब ये स्प्लिट होते हैं तो ये दो अलग-अलग बेबीज़ बनाते हैं, क्योंकि जेनेटिक मटेरियल सेम था, एक ही एग था, एक ही शुक्राणु था, सेम जेनेटिक मटेरियल होने की वजह से ये आइडेंटिकली सेम होते हैं, एकदम एक जैसे। जो दूसरे होते हैं वो होते हैं non identical twins, fraternal twins जिसे कहते हैं। उसमें क्या होता है, फीमेल के दो एग्स रिलीज होते हैं। तो यूजुअली नेचर में एक फीमेल महीने में एक ही बार एग रिलीज करती है, एक ही एग रिलीज करती है। तो अगर बाय चांस ऐसा कुछ हो कि एक की बजाय दो एग रिलीज हो, शुक्राणु तो बहुत सारे होते हैं, मिलियंस में होते हैं, तो दो अलग-अलग एग को अलग-अलग शुक्राणु अगर फर्टिलाइज करें तो दो अलग-अलग बेबीज बनते हैं एक ही टाइम पे। इसको कहते हैं नॉन identical twins. और ये देखने में एक जैसे नहीं होते, ये लड़का लड़की भी हो सकते हैं, दो लड़के दो लड़कियां भी हो सकते हैं, और ये ज़्यादा कॉमनली पाए जाते हैं। ट्रूथ मतलब जो सच है, जो सच में कंसीव होते हैं जिससे twins, उसमें सबसे पहली चीज़ आती है family history. तो अगर आपकी फैमिली में twins है ना, तो आपका कंसीव करने का, twins कंसीव करने के चांसेस ज़्यादा हैं, बट ये आपके कंट्रोल में नहीं होता। दूसरी चीज़ है रेस एंड ethnicity. ये देखा गया है कि जो एशियंस होते हैं, अमेरिकन्स होते हैं, उनमें twins थोड़े कम होते हैं। जो ब्लैक होते हैं, नाइजीरिया की साइड से होते हैं, अफ्रीकन अमेरिकन होते हैं, उसमें twins थोड़े ज़्यादा होते हैं। रेस एंड ethnicity पे भी डिपेंड करता है, बट अगेन ये आपके कंट्रोल में नहीं है। क्या आपके कंट्रोल में है, या फिर इन अ वे हम कहना चाहते हैं क्या मेडिकल साइंस के कंट्रोल में है, वो है फर्टिलिटी ट्रीटमेंट। अगर हम लोग फर्टिलिटी ट्रीटमेंट देते हैं उसमें हम अक्सर एग बनने की मेडिसिन देते हैं। अगर आप नेचुरली ट्राई कर रहे हो, नेचुरली ट्राई कर रहे हो या फिर आप आई यू आई करा रहे हो, उसमें हम एग बनने की मेडिसिन देते हैं जिसमें कई बार एक से ज़्यादा एग्स बन जाते हैं, क्योंकि दो एग्स बनते हैं इसलिए दो एग रिलीज होते हैं। जब शुक्राणु आते हैं तो दो अलग अलग एग्स को फर्टिलाइज करते हैं और इस तरह से twins कंसीव होते हैं।
ज़्यादातर केसेस में ये नॉन identical twins होते हैं। अगर हम IVF करते हैं, IVF में ये चांसेस और ज़्यादा होते हैं। क्यों? क्योंकि उसके अंदर दो अच्छे ग्रेड के एम्ब्रियोज अगर हम यूट्रस के अंदर ट्रांसफ़र करें तो चांसेस होते हैं कि वो दोनों ही एम्ब्रियोज लग जाएं और वो twins हों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हैं। उससे क्या होगा, आगे आने वाली जितनी भी वीडियोस होंगी उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगी। Twins के अराउंड ना बहुत सारे मिथ्स हैं। सबसे कॉमन मिथ जो है twins को लेके वो है सेक्सुअल पोजीशन के बारे में। लोग अक्सर ही पूछते हैं कि क्या कोई ऐसी सेक्सुअल पोजीशन है जिसके अंदर अगर हम ट्राई करें तो twins के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ऐसी कोई सेक्सुअल पोजीशन नहीं है। आप खुद सोच के देखो, अगर एक एग रिलीज़ हुआ है, आप किसी भी पोजीशन में इंटरकोर्स कर लो, एक ही शुक्राणु को उस एग से मिलना है, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। ऐसा नहीं होता कि दो शुक्राणु अगर एक एग के साथ मिल जाए तो उसमें twins हो, क्योंकि वो नॉर्मल नहीं है, उससे एक एबनॉर्मल प्रेगनेंसी हो जाती है, ठीक है। और सेक्सुअल पोजीशन से ये भी फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके दो एग रिलीज हो रहे हैं, क्योंकि एग की ग्रोथ जो है वो पीरियड के स्टार्ट से ही शुरू हो जाती है। सेक्सुअल पोजीशन से फ़र्क नहीं पड़ता। दूसरी चीज़ है diet के बारे में। कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं जिसमें ये लिखा है कि फुल फैट डेयरी अगर ली जाती है, डेयरी याम वगैरह, तो उसमें twins कंसीव होने के चांसेस होते हैं, लेकिन इसको साइंटिफिकली प्रूव नहीं किया गया है और हम ये नहीं चाहते कि पेशेंट फुल फैट डेयरी बहुत ज़्यादा कंज्यूम करके एक्सेस वेट गेन कर ले, क्योंकि ऐसा नहीं है कि फुल फैट डेयरी से twins कंसीव होते हैं। तीसरा मिथ है कि अगर आप बहुत लेट ट्राई करते हो ना, मतलब 35 की एज के बाद अगर प्रेग्नेंट होते हो तो उसमें twins के चांसेस ज़्यादा हैं। एक्चुअली उस टाइम पे ना जो फॉलिकल्स बन रहे होते हैं वो बहुत ही इराटिक होते हैं, बहुत ही अजीब तरीके से बनते हैं। एफएसएच बहुत ज़्यादा होता है आपकी बॉडी में, तो स्टिमुलेशन थोड़ा ज़्यादा होता है। ऐसे केसेस के अंदर थोड़ी सी मेडिसिन देने से भी पेशेंट के दो या तीन एग्स बन जाते हैं और नेचुरली भी दो एग्स बन जाते हैं। बट ये चीज़ थोड़ी सी अनकॉमन है। ज़्यादा कॉमन क्या है, 35 की एज के बाद प्रेगनेंसी नहीं आना। और एक कॉमन मिथ है कि अगर प्रेगनेंसी हो गई है, मतलब अपने किट से चेक कर लिया, उसके बाद आप कोई ऐसी मेडिसिन लो जिससे twins हो जाएं, जैसे कि ये एक कॉमन मिथ है या फिर एक बहुत ही गलत प्रैक्टिस है कि प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद कुछ ऐसी मेडिसिन लो जिससे लड़का हो जाए। ना आप लड़का लड़की चेंज कर सकते हो एक बार कंसीव हो जाए, और ना ही एक बार पॉजिटिव आके एम्ब्रियो लग चुका है, उसको पंद्रह दिन हो गए हैं, उसके बाद उसको स्प्लिट नहीं कर सकते, दो में डिवाइड नहीं कर सकते। तो ऐसी कोई मेडिसिन नहीं है प्रेगनेंसी कंसीव करने के बाद twins करने की। लेकिन हाँ, इस डिस्कशन के एंड में मैं आपको बोलना चाहती हूँ कि डेफिनेटली fertility treatment इकलौती ऐसी चीज़ है जिससे twins के चांसेस बढ़ जाते हैं। बट जैसे ही मैं ये बोलती हूँ, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि twins सुनने में तो बहुत अच्छे, बहुत क्यूट, यूनिक लगते हैं और ऐसा लगता है एक ही बारी में काम ख़त्म हो गया, दो बच्चे हो गए, फैमिली कंप्लीट हो गई, एक साथ पल जाएंगे। लेकिन इतना ईजी नहीं होता। जो twins होते हैं वो प्रेगनेंसीज जो होती हैं वो कॉम्प्लिकेटेड प्रेगनेंसीज होती हैं।
इसके अंदर प्रेगनेंसी से रिलेटेड जो भी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं वो twins में डबल हो जाती हैं। अनीमिया का, खून की कमी का रिस्क रहता है, प्री एक्लेम्सिया, बीपी हाई रहना, शुगर हो जाना प्रेगनेंसी में, उसके चांसेस होते हैं। प्री टर्म डिलीवरी के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, मतलब समय से पहले डिलीवरी हो जाती है, छोटे बच्चे पैदा होते हैं, मतलब अपने वेट से कम होते हैं, वो समय से पहले हो जाते हैं, तो बच्चों के अंदर भी थोड़ी बहुत कॉम्प्लिकेशंस रहती हैं, बच्चों को नर्सरी में रखने की ज़रूरत पड़ सकती है। और डिलीवरी के बाद अगर सब कुछ फिट एंड फाइन रहता है, उसके बाद भी आप एक न्यू पेरेंट होते हो। एक न्यू पेरेंट के लिए दो बच्चों की जिम्मेदारी संभालना, दो बच्चों को संभालना थोड़ा मुश्किल होता है। तो मेरे पास कई बार पेशेंट्स IVF में केवल इसी वजह से आते हैं कि मैम हमको IVF इसलिए कराना है क्योंकि हमें twins चाहिए। उनको हम यही सारी चीज़ें समझाते हैं। फिर भी अगर वो चाहते हैं twins कंसीव करना तो हम दो अच्छे ग्रेड के एम्ब्रियोज उनके यूट्रस में डाल देते हैं और उससे twins के चांसेस उनके बढ़ जाते हैं। इस प्रेगनेंसी को बहुत ही ध्यान से देखा जाता है ताकि कोई भी कॉम्प्लिकेशन ना हो और अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो हमको टाइम रहते पता चल जाए। सो, अगर आपको twins चाहिए तो आप फर्टिलिटी ट्रीटमेंट की हेल्प ले सकते हो, ये जानते हुए कि twins के अंदर अपने कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। आपको कोई सेक्सुअल पोजीशन या फिर मेडिसिन्स या फिर डाइट और इन सब चीज़ों के बारे में नहीं सोचना है, क्योंकि इनमें से कुछ भी साइंटिफिकली प्रूवन नहीं है, सभी के ऊपर स्टडीज़ हो चुकी हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हैं। उससे क्या होगा, आगे आने वाली जितनी भी वीडियोज़ होंगी उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगी। अगर आपका खुद का कोई एक्सपीरियंस है twin pregnancy में या फिर कोई ऐसी चीज़ है जो आपने सुनी है यूनिक कि इस चीज़ से twins हो जाते हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए। उसके पीछे अगर कोई भी साइंटिफिक डेटा है तो मैं उस पर कमेंट ज़रूर करूँगी।